दोस्तों, क्या आप भी 19 मिनट पहले WhatsApp का लगाए गए स्टेटस से पूरा कंफ्यूज हो और आप भी जानना चाह रहे हो कि यार ये प्राइवेसी सेटिंग के अंदर Privacy Checkup है क्या, इससे होता क्या है और WhatsApp आपको स्टेटस लगाकर ये चीज़ को क्यों बता रहा है, ये इतना सेटिंग इंपॉर्टेंट है क्यों कि WhatsApp आपको स्टेटस लगा के बता रहा है। और यहाँ पे एक Try It का बटन भी है, अगर हम इस पर क्लिक करेंगे तो क्या होगा दोस्तों, अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो आप डायरेक्ट Privacy Checkup के अंदर पहुंच जाओगे। तो ये सेटिंग है क्या और इन सेटिंगों से आप कर क्या सकते हो, इससे आपका क्या फायदा है। दोस्तों ये जो आपको चार सेटिंग दिए गए हैं इनके अंदर भी कई सारे सेटिंग हैं और उन सभी सेटिंग्स को ऑन और ऑफ करके अपने WhatsApp को प्रोटेक्ट कर सकते हो, अपने चैट को प्रोटेक्ट कर सकते हो, अपने पूरे WhatsApp अकाउंट को प्रोटेक्ट कर सकते हो। तो ये सेटिंग आपको मिलेगा कहाँ, ये देखिए हमने बैक करा, फिर बैक करा, फिर बैक करा, तो ये स्टेटस के अंदर WhatsApp लगाकर बता रहा है आज। लेकिन अगर आप यहाँ पे चैट वाले ऑप्शन में आओगे, फिर यहाँ पे तीन डॉट पे क्लिक करोगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग का। तो इसके ऊपर जब आप क्लिक करोगे और फिर यहाँ पे जब आप प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आप सभी को यहाँ पे Privacy Checkup का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यही चीज आप सभी को आपके आईफोन के अंदर भी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप सभी यहाँ पे स्टार्ट चेकअप के ऊपर क्लिक करोगे तो आप सभी को यहाँ पे ढेर सारे सेटिंग देखने को मिलेगा। पहले तो यहाँ पे आपको चार सेटिंग दिए गए हैं, लेकिन अगर आप इन सेटिंगों पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे और भी सेटिंग आपको देखने को मिलेगा। इन पे भी क्लिक करोगे तो और सेटिंग देखने को मिलेगा, इन पे भी क्लिक करोगे तो और सेटिंग देखने को मिलेगा, फिर यहाँ क्लिक करोगे तो यहाँ पे भी और सेटिंग देखने को मिलेगा। तो एक एक करके मैं सभी सेटिंग के बारे में बताता हूँ कि आखिर में आप क्या-क्या कर सकते हो इन सभी सेटिंगों से और ये सेटिंग ऑन करने और ऑफ करने से आपका क्या हो सकता है। सबसे पहला सेटिंग आपसे कह रहा है कि आप डिसाइड करो कि आपको कौन WhatsApp पे कांटेक्ट कर सकता है। तो इसके लिए यहाँ पे आप इस पे क्लिक करिए। यहाँ पे कह रहा है कि आपको ग्रुप में कौन-कौन ऐड कर सकता है, इसका डिसीजन आप खुद लो। तो जब आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको तीन सेटिंग देखने को मिल रहा है। पहला सेटिंग जिसमें कि आपको कोई भी ग्रुप में ऐड कर सकता है, दूसरा आपके जो कॉन्टैक्ट वाले हैं वही आपको ग्रुप में ऐड कर सकते हैं, और तीसरा आपके कॉन्टैक्ट में भी जो बंदे हैं वो भी आपको ऐड नहीं कर पाएंगे जिनको जिनको आप यहाँ से सेलेक्ट करोगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे कोई चार कॉन्टैक्ट को सेलेक्ट करे हैं, इनमें से कोई भी मुझे ग्रुप में ऐड नहीं कर सकता है। तो यहाँ पे मैं माई कॉन्टैक्ट पे रखता हूँ, ठीक है। अगला यहाँ पे है कि आपका जो भी कॉल आए अननोन नंबरों से, आजकल आप सभी जान रहे हो कि स्कैम कितना बढ़ रहा है और आपको वीडियो कॉल के माध्यम से, वॉइस कॉल के माध्यम से आपसे WhatsApp के थ्रू फ्रॉड कर रहे हैं, तो उसको भी यहाँ पे आप साइलेंट कर सकते हो। देखिए मैं साइलेंट करके रखा हूँ। यहाँ पे आप सभी को बताएगा कि आपने किन किन कॉन्टैक्ट को अभी तक ब्लॉक करा है। तो जब आप इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको सारे वो कॉन्टैक्ट दिख जाएंगे जिनको जिनको आपने ब्लॉक करे हैं। तो देख सकते हैं कि मैंने कितने कॉन्टैक्ट को ब्लॉक कर, ब्लॉक करे हैं, वो सब कुछ यहाँ पे आपको दिख रहे हैं। अगला यहाँ पे आप सभी को कह रहा है कि आपका जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है उस पर आप खुद का कंट्रोल रखिए, और कंट्रोल रखने के लिए यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका प्रोफाइल फ़ोटो कौन-कौन देखे उस पर आप कंट्रोल रखिए। तो मेरा माई कॉन्टैक्ट में यहाँ पे है। अगला आपका लास्ट सीन और ऑनलाइन कौन-कौन देखे, तो यहाँ पे आप वो भी डिसाइड कर लो। माई कॉन्टैक्ट मेरा है कि जितने भी मेरे कॉन्टैक्ट में सेव हैं वही मेरे लास्ट सीन और ऑनलाइन को देखे। रीड रिसिप्ट, यानी कि आप अगर किसी का मैसेज पढ़ लेते हो, किसी का स्टेटस देख लेते हो, तो वो कौन-कौन आपका देखे वो भी आप सभी यहाँ पे डिसाइड कर सकते हो। आपका उसको दिखे कि नहीं वो आप यहाँ से रीड रिसिप्ट को ऑन और ऑफ करके रख सकते हो। इसके बारे में तो सभी को पता ही होगा। अगला यहाँ पे आप सभी को मिलता है कि add more privacy to your chat, मतलब आप जो बातें कर रहे हो WhatsApp पे उसमें और प्राइवेसी ऐड करो। पहला है डिफ़ॉल्ट मैसेज टाइमर, यानी कि जो भी आप नए बंदों से संपर्क करना शुरू करोगे, नए कन्वर्सेशन में चैटिंग करना शुरू करोगे या फिर नए नंबर से किसी का मैसेज आएगा तो उसमें आपका जो मैसेज है वो ऑटोमेटिक डिलीट हो या ना हो, उसके लिए यहाँ पे आपको सेटिंग दिए गए हैं। अगर 24 घंटे रखोगे तो मान लो कि अभी मैंने आपको संपर्क किया, आपके लिए मैं नया हूँ और आपने मुझसे चैटिंग करना शुरू कर दिया, तो वो जो मैसेजेस होंगे वो 24 घंटे के बाद अपने आप डिलीट हो जाएंगे। वो सेटिंग यहाँ पे है, मैंने इसको ऑफ करके रखा है। अगला है end to end encrypted backup, यानी कि जो आप बैकअप गूगल ड्राइव पे लेते हो, जो आप सभी बैकअप क्लाउड पे लेते हो, आई क्लाउड पे लेते हो, वो आपका बैकअप जो है वो भी आपका एंड टू एंड इनक्रिप्टेड अब आने लगा है। यानी कि आप अगर सेटिंग को ऑन करोगे तो वो भी आपका एंड टू एंड इनक्रिप्टेड हो जाएगा और कोई भी उसे ना देख पाएगा, ना पढ़ पाएगा और ना उस मैसेज इनक्रिप्टेड मैसेज को समझ पाएगा। तो यहाँ पे मैंने ऑन नहीं किया है। अगर इसको आप ऑन करते हो और आप भी इंक्रिप्शन की भूल जाते हो तो आप भी उसे रिकवर नहीं कर पाओगे। यहाँ पे add more protection to your account, अब ये बात कर रहे हैं पूरे WhatsApp अकाउंट के बारे में। तो यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो पहला है आपको ऐप लॉक का फीचर, यानी कि आप अपने WhatsApp को लॉक कर सकते हो। तो यहाँ पे आप अगर यूज बायोमेट्रिक पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका फिंगरप्रिंट लगाना है और इमीडिएटली को ऑन कर दीजिए और अब आप सभी अपना WhatsApp क्लोज करो, फिर ओपन करो, आपका यहाँ पे लॉक हो गया। तो यहाँ पे जब तक आप फिंगरप्रिंट नहीं लगाओगे आपका ये अनलॉक नहीं होगा। तो ये सेटिंग आपको रखना है कि नहीं आप डिसाइड कर लीजिए। अगला है टू स्टेप वेरिफिकेशन, ये देखिए मेरा पहले से ही ऑन है, आप ऑन करना चाहो तो ऑन कर सकते हो। तो दोस्तों यही था WhatsApp के अंदर ये जो आप सभी को Privacy Checkup के बारे में WhatsApp अपने स्टेटस के माध्यम से बता रहा है, यही इसका मतलब है। और इन सभी सेटिंग्स को कैसे आपको ऑन करना है, कैसे ऑफ करना है, क्या इसका मतलब है, सब कुछ इस वीडियो के माध्यम से आप समझ चुके होंगे। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।